चलिए आ जाते हैं आपके बुक के क्वेश्चन पे। मैंने एक ही क्वेश्चन लगाया था क्या? हाँ एक ही लगाया था अलग से। हम्म। इलस्ट्रेशन 3, और ये एज इट इज 10 नंबर में सवाल आएगा आपका, 10 नंबर में as it is. Last year के पेपर में जो आया वो भी मैं दिखा दूँगा अभी। आपके सामने क्वेश्चन है, जितने बच्चे लाइव क्लास में हैं पहले 5 मिनट दिए जा रहे हैं बस आपको। क्या निकालना है? ग्रॉस इन्वेस्टमेंट जीआईएल, और क्या निकालना है? अनअर्न्ड फाइनेंस लीव, इसे यूएफआई भी बोल देते हैं। आप शॉर्ट फॉर्म बुक में देखोगे तो कंफ्यूज मत होना। तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट कैसे निकालते हैं अभी देख लिया, अनअर्न्ड कैसे निकालते हैं वो भी देख लिया, दोनों एकदम फटाफट से निकाल के दिखा दो। फिर मैं 5 मिनट आपको दे रहा हूं, 5 मिनट के बाद फिर मैं करूंगा इसको, ठीक है। 5 मिनट आपको दिए जा रहे हैं। अरे भाई डेप्रिसिएशन तो मैंने बोला है, आप लिख लो जो चीजें मैं बोलता हूं कि डेप्रिसिएशन आपके अलग टीटीएस में चलेगा, ये तो मैं एक्स्ट्रा क्लासेस में ले रहा हूं। आपका पूछा क्या गया है? जब इसने पूछ लिया आपसे अनअर्न्ड फाइनेंस, हाँ तो इनकम तो लेस ही निकालेगा ही नहीं। कौन निकालेगा इनकम? हमेशा लेसर ही निकालेगा। क्वेश्चन का पेज नंबर बता दो क्या है। 15.4 इलस्ट्रेशन 3, 14, 15.14। हो गया? करे चेक आपने सही किया या फिर गलत किया। इसके अंदर एक पार्ट और ऐड कर देंगे नेट, ठीक है। चलिए हम्म। क्वेश्चन में कहता है कि भैया आपकी मशीनरी है कितने रुपए की? हाँ मशीनरी कितने रुपए की है आपकी? क्वेश्चन में कहता है आपकी मशीनरी जो है वो 30 लाख, और जो लाइफ है वो कितना है हमारा 5 साल। रेंटल दे रखा है, कितना दे रखा है आपका?
आपका पांच लाख रुपए हर साल का गारंटेड दे रखा है आपको ये, और एक्सपेक्टेड दे रखा है आपको ये लाइफ। आपका इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न यानी वही आ गया सेम। आपका पांच साल का आपका फैक्टर दे रखा है अलग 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 हर जगह पे, ठीक है। तो आप फटाफट से क्या निकालेंगे सर, फटाफट से निकालेंगे हम कि हमारा ग्रॉस क्या पूछा गया है कि आपका ग्रॉस lease क्या है, एक तो ये बताइए। दूसरा पूछा गया आपसे कि अनअर्न्ड फाइनेंस lease क्या है ये बताइए। तीसरा मैं ऐड कर देता हूं यहाँ पे नेट इन्वेस्टमेंट बताइए। नेट इन्वेस्टमेंट का फॉर्मूला क्या होता है मैं यहीं लिख देता हूं, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट माइनस में अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम, ठीक है। चलिए सर सबसे पहले तो हम निकाल लेते हैं ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। तो अगर हम ग्रॉस इन्वेस्टमेंट निकालें क्या बनता है, रेंट सर, रेंटल lease कितने का है, पांच लाख। कितने सालों तक मिलेगा सर, पांच सालों तक मिलेगा। तो कितने हो गए सर, पच्चीस लाख हो गया। प्लस कर दो इसके अंदर क्या, जो आपका गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू था, तो गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू कितना हो गया सर, सवाल कितना कहता है हमारा, एक लाख, और इसी के अंदर प्लस कर दो अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू जो कि कितना बन रहा है आप बता सकता है कोई, अस्सी हजार। तो ये आ गए छब्बीस लाख अस्सी हजार। अब इसी का परसेंट वैल्यू निकाल लें। कई बार आपको रेट वैसे एग्जाम में आता नहीं है रेट निकालना, मैं लेकिन सिखा दूंगा कि इसका ये रेट पंद्रह परसेंट बनता कैसे है, ये भी निकालना आना। आगे एफएम में सिखाया जाता है कि भैया तुम रेट भी खुद ही बनाओ और सवाल भी तो खुद ही बनाओ। ये हो गया, एक और आ जाना है कॉलम, एक और आ जाना है ईयर, है ना।
ईयर, आपका जो अमाउंट है, प्रेजेंट वैल्यू, और आपका प्रेजेंट वैल्यू नहीं पीवी फैक्टर है, नहीं तो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर और आपका प्रेजेंट वैल्यू। चलिए, पहले साल में इनकम, दूसरे साल में इनकम, तीसरे साल में इनकम, चौथे साल में इनकम, पांचवें साल में इनकम, ये तो रहेगा ही रहेगा, प्लस पांचवें साल में एक लाख ये भी आ जाएगा और प्लस पांचवें साल में अस्सी हजार ये भी आ जाएगा। ये पांचवें साल में क्या है, गारंटेड रेजिडुअल वैल्यू है, और ये क्या है, अनगारंटेड रेजिडुअल वैल्यू, और ये सारा क्या है हमारा रेंटल रीज है, ये सारा का सारा रेंट है। तो आप एक कॉलम और बनाना चाहो तो यहाँ पे लिख सकते हो रेंट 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 और उसके आगे लिख सकते हो। समझ में आई बात आपको? चलिए अब इसका फैक्टर देख लेते हैं क्या दे रखा है। Zero point seven five six one, zero पहला एट है, ओके अब बताते जाना। <clears throat> पहला क्या है जीरो पॉइंट नाइन सिक्स, दूसरा है जीरो पॉइंट, तीसरा है जीरो पॉइंट, चौथा है जीरो पॉइंट, पांचवा है जीरो पॉइंट फोर नाइन, और इसके बाद तो यही चलेगा। चलो मल्टीप्लाई करो, कितना आया पहले, इसके बाद जीरो फिफ्टी, इसके बाद, इसके बाद डबल जीरो, इसके बाद, इसके बाद जीरो भी आएगा ना, इसके बाद अब ये टोटल कर लेते हैं हम। सबसे पहले क्या आ गया,
Five six hundred.
दोबारा बताओ, One seven six double five, ये आ गया। तो सबसे पहले आपका ग्रॉस इन्वेस्टमेंट पूछा गया, तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या होता है sir? Gross investment is equal to MLP plus में अनगारंटीड रेजिडुअल वैल्यू, जो कि हमारा निकल के आया छब्बीस लाख अस्सी हजार। अब पूछा गया आपसे क्या, अनअर्न्ड, अनअर्न्ड फाइनेंस इनकम है ना, फाइनेंस इनकम, फाइनेंस इनकम। तो इसका क्या होता है हमारा, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट माइनस में present value of gross investment है ना। तो सर ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या हो गया हमारा, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या था हमारा, छब्बीस लाख अस्सी हजार माइनस प्रेजेंट वैल्यू ऑफ, वैसे मैंने यहाँ पे ग्रॉस इन्वेस्टमेंट बोल दिया लेकिन बोलना ये चाहिए present value of MLP plus में यूआरजी, ऐसे बुक में बोला जाएगा आपका, ठीक है। तो माइनस कर देते हैं one seven six double five nine six, तो कितने आ गए, नाइन वन जीरो फोर। अब मैंने एक और क्वेश्चन ऐड कर दिया, नेट इन्वेस्टमेंट भी बता दो। तो नेट इन्वेस्टमेंट में क्या होगा, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट में से हम क्या माइनस कर देंगे, अनअर्न्ड फाइनेंस लीव यूएफआई। तो आपका इसमें से बस ये माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा नेट इन्वेस्टमेंट। तो बताइए नेट इन्वेस्टमेंट क्या होगा हमारा, छब्बीस लाख अस्सी हजार माइनस में nine one double four zero four, क्या आ गया, क्या ये नया पॉइंट आ गया बुक से अलावा। बताइए क्या है, इसको माइनस करिए आप, one seven six five five nine six, इन सबको अलग-अलग कलर से कर देते हैं, कंफ्यूजन ना हो। ये मैंने अपना एक अलग निकाला है नेट इन्वेस्टमेंट, इसको कर देते हैं इससे, और ये मैंने अलग निकाला है, इसको कर देते हैं इससे, और ये अलग है, ठीक है। ये वाला जो पॉइंट है ना लास्ट वाला, आप फिर कंफ्यूज मत होना, ये किताब में आपको नहीं मिलेगा, ये मैंने अपनी तरफ से ऐड ऑन करके लिखवा दिया है कि ये भी निकाला जा सकता है। मैं रेट निकालना भी बता दूंगा। यहां तक कोई दिक्कत क्लियर है? आंसर भी चेक कर लीजिए, क्या सेम है आंसर आ गया।
चलिए। <clears throat> देखिए यहाँ पे बोलने का क्या तरीका आपने ये याद रखना है, G I L M L P plus में ये दे दिया इसने और नीचे यहाँ पे निकाल दिया। यू एफ आई का मतलब होता है अनर्न, इसके शॉर्ट फॉर्म मैं पूरे फॉर्म लिख रहा हूँ, शॉर्ट एब्रीविएशन आप पढ़ लेंगे, ठीक है। अब लेसी के बुक्स में देखा जाए तो वो तो ऑपरेटिंग lease के पॉइंट में आएगा। अब आ जाते हैं, एक क्वेश्चन ये है, इसके अंदर ना आपका इंटरेस्ट भी कैलकुलेशन पूछा जाएगा, लेकिन अभी आप मिनिमम lease पेमेंट निकालेंगे lessee in the books of lessee, ये पॉइंट गलत लिख, ठीक है, यहाँ तक पहले क्लियर है पॉइंट सारा, है ना। अब मैं एक लास्ट ईयर टेन ईयर में जो सवाल आया, टेन ईयर लिया तो है नहीं, मैं पढ़ देख लेता हूँ क्या सवाल आया। अगली क्लास से ना टेन ईयर के भी साथ के साथ ही निपटा लेंगे। ये bcom ऑनर्स के पेपर में लास्ट ईयर में इसमें आया था क्वेश्चन, एमसीक्यू टाइप पूछ लिया था, आपके बुक के पीछे भी होगा कि सर इसके अंदर ये बताइए कि ये फाइनेंस lease है या क्या है। इसमें एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन पूछा गया था, फाइनेंस lease है, ऑपरेटिंग lease है, मिनिमम रेंट पेमेंट क्या है, ये सारी चीजें पूछ लिया गया था। प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एमएलपी क्या है ये बताइए बी पार्ट में, और फिर सी पार्ट में explain the operating lease lessor lessee के पॉइंट ऑफ व्यू से। लास्ट में दे रखा है, ये लास्ट क्वेश्चन ही है। और प्रोग्राम में क्या आया था दिखाओ, सॉल्व करा है नहीं करा प्रोग्राम में देखो। कई बार ना बुक के अंदर जो पेपर होता है उसमें बदल दिया जाता है, दिखाना प्रोग्राम में, प्रोग्राम है, प्रोग्राम ऑनर्स तो एक ही बन गया अब तो, बुक तो एक ही है, कोई बात नहीं। आपको यहाँ तक तो पूरा क्लियर है ना, एकदम क्लियर है। एक तो ये सवाल करोगे, कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी करोगे, एक क्लास और रखते हैं इसमें जो कि कल छह बजे रखेंगे, एक और क्लास, ठीक है। कल शाम को छह बजे इसको खत्म कर लेंगे, क्योंकि फिर जर्नल एंट्री भी कराना है और इनके बीच में देखो डिफरेंस भी है ना, आ, आ, जो ऑपरेटिंग और फाइनेंस lease में। आप देखिए कौन से कौन से क्वेश्चन करेंगे, प्रैक्टिकल असाइनमेंट भी कर लेंगे ना, एक तो ये कर लोगे, ठीक है। Finance lease, complete present value of minimum lease, क्या समझ में आ रहा है present value of minimum lease क्या है, कैसे निकालेंगे इसके। Allocate finance charge over the lease, finance charge कितना होगा एलोकेट, ये मैं सिखाऊँगा आपको अगली क्लास में, बस पहला पॉइंट करेंगे। डेप्रीशिएशन है, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट ये निकालना है इसमें, अनअर्न्ड फाइनेंस lease निकालना है, दो क्वेश्चन हो गए इसमें, बाकी मल्टीपल है आपका। A short term lease which often cancel is no, जो कि कैंसिल हो जाता है ऑपरेटिंग lease है या फाइनेंस lease है या ऑफर्ड lease है या लीवरेज है। ये एमसीक्यू एक बार पढ़ लेंगे, बाकी आपके में एमसीक्यू तो है नहीं इतना, इसलिए।
चलिए कंप्यूटराइज अकाउंटिंग तो देखो आपने खुद करना पड़ेगा। तो आज की क्लास को हम यहीं पे खत्म करते हैं। देखो दो क्वेश्चन हो, तीन क्वेश्चन हो गए होमवर्क में, ये तीनों क्वेश्चन कल करके आना है। कल मैं इसके जर्नल एंट्री और ऑपरेटिंग लिस्ट पूरी तरीके से मैं खत्म कर दूंगा। उसके बाद हम परसों सुबह क्लास रख के ES 9 को भी खत्म कर लेंगे, रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन, जितने भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है इन डिटेल अलग से टाइम निकाल के कर लेंगे पहले, ताकि एग्जाम में, अब एग्जाम में कितने नंबर का सवाल आया था मैं बता देता हूं। ये, ये आया था सर, एक क्वेश्चन आया था हमारा बी पार्ट, 12 नंबर का क्वेश्चन आया था ये lease का, और उसी के साथ 6 नंबर का क्वेश्चन आया था explain the accounting treatment operating lease in the books of lessee, यानी टोटल 18 नंबर का इस चैप्टर से सवाल पूछा गया है bcom ऑनर्स के अंदर। ठीक है, 90, 90 नंबर का पेपर आएगा आपका, 18 नंबर का ईच क्वेश्चन, 5 क्वेश्चन आएंगे 90 नंबर का, ध्यान रखिएगा। ठीक है, 75 का नहीं बनेगा। हाँ, जो सीबीसीएस वाले बच्चे हैं, पुराने कोर्स वाले, उनका तो 18 नंबर का ही बनेगा। क्लियर? तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।